जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, जब भी कोई ग्रह अपनी राशि परिवर्तित करता है, वक्री होता है या मार्गी होता है तो उसका प्रभाव सभी राशि के जातकों पर पड़ता है। कुछ पर शुभ प्रभाव होता है और कुछ पर अशुभ प्रभाव होता है। ऐसे ही देवगुरु बृहस्पति 11 अगस्त को मार्गी होने वाले हैं। देवगुरु बृहस्पति धनु राशि में वक्री चल रहे थे और पाँच महीने के बाद वो मार्गी होंगे सुबह सात बजकर बयालीस मिनट पर। गुरु का मार्गी होना कुंभ राशि के जातकों पर कैसा असर डालेगा, इस वीडियो में हम जानेंगे। दोस्तों, धार्मिक कार्य, बौद्धिक क्षमता, पद प्रतिष्ठा, मान सम्मान के कारक माने जाने वाले गुरु के मार्गी होने का प्रभाव हर जगह पर दिखाई देगा। गुरु को बहुत ही सौम्य माना जाता है। जहां इनकी दृष्टि होती है वहां पाप ग्रहों की क्षमता कम हो जाती है और परिस्थितियां अनुकूल होने लेती हैं। इसीलिए उनकी दृष्टि को अमरत्व भी कहा गया है। 11 अगस्त श्रावण मास की शुक्ल पक्ष की एकादशी रविवार को गुरु वृश्चिक में मार्गी होंगे और गुरु धनु राशि में 29 मार्च को आए थे। 10 अप्रैल को वक्री अवस्था में थे और वक्री होने के कारण 30 अप्रैल को वृश्चिक राशि में वापसी कर गए थे। 11 अगस्त को फिर से मार्गी होंगे। गुरु वृश्चिक राशि में ही मार्गी हो रहे हैं, जिनका असर कुंभ राशि के जातकों पर बड़ा ही शुभ प्रभाव होने वाला है। संयोग से इस दिन सर्वार्थ सिद्धि योग भी बन रहा है, जिससे इनका असर और अधिक हो गया है। इस योग के कारण सकारात्मक परिणाम आपको मिलेंगे। व्यापार व्यवसाय में आपकी तेजी आएगी। यदि आप व्यापार करते हैं, यदि सोना चांदी से जुड़ा हुआ कोई व्यापार करते हैं तो आपको बहुत ही अच्छा प्रॉफिट देखने को यहाँ मिलेगा। आपको कई धन प्राप्ति के अवसर मिलेंगे। नया काम शुरू करना चाहते हैं तो नया काम आपका इस समय शुरू हो पाएगा। जिन लोगों के विवाह में बाधाएं आ रही थी या विवाह नहीं हो पा रहे थे, उनके विवाह के योग बनेंगे। पारिवारिक जीवन बेहद सुगम आपका रहने वाला है। मधुर रिश्ते आपके रहने वाले हैं। प्रेम संबंधों के लिहाज से भी ये समय आपके लिए बेहतरीन समय रहने वाला है। आपके परिश्रम से आपकी रुकी हुई संपत्ति आपको प्राप्त हो सकती है। आपके पराक्रम में सफलता देखने को मिलेगी और परिश्रम जो आपने अब तक किया है उसके बाद आपको सफलता देखने का मौका इस समय मिलने वाला है। जो बेरोजगार जातक है उनको रोजगार के अवसर अब प्राप्त होंगे। यानी ये गुरु बृहस्पति का मार्गी होना आपके लिए हर तरह से बहुत ही शुभ रहने वाला है। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।